हलो दोस्तों स्वागत एक बार फिर आपका डेटा फ्यर डेटा अनलेसिस विद पाइफॉन के इस फ्री सर्टिफिकेशन कोर्स में आप इसको डेटा अनलेसिस विद पाइफॉन बोल सकते हैं और यू किन सेदे डेटा अनलेटिक्स तो बात करेंगे यहाँ पर डेटा अनलेसिस की बात करेंगे यहाँ पर पाइफॉन के उन टूल्स की जिनको हम यूज करेंगे डेटा अनलेसिस के लिए लेकिन सबसे पहली स्टेप में हम यह बात करते हैं कि डेटा अनलेसिस का मतलब क्या होता है तो आप एक चीस समझें कि आज एक सबसे बड़ी requirement है जो कि industry की requirement है जो कि हर organization की requirement है और वो है data predictions कि यदि आप ये देखें for example अगर मैं कि example आपके सामने put up करू stock market तो stock market का ये requirement है कि boss आज इस company के share आने वाले 2 साल या 3 साल में किस level पे होंगे इसको मैं कितने better तरीके से predict कर सकता हूँ और यहाँ पर role play करता है data analysis कि यदि आपके पास पिछले 4 या 5 साल का data set है तो उस data पे based आप अपने future prediction कर सकते हैं this technology is basically used for the same purpose कि यदि आप किसी data को analyze करना चाहते हैं और आप देखें ये एक example में ने दिया है हम बात कर सकते हैं किसी भी data की किसी भी तरीके के data ये like वो data किसी hospital का data हो सकता है वो data किसी college का data हो सकता है वो data stock market का data हो सकता है वो airlines का data हो सकता है तो यदि आपको लगता है कि यदि आपको आपके data के base पे future prediction करना है तो यहाँ पर हम बात करते हैं data analysis की यह comment करिए और बताइए मुझे कि कितने excited हैं आप इस नई technology को लेकिए लेकिन जब हम बात करते हैं डेटा analysis के तो आपका डेटा तो आपको यहां पर समझना पड़ेगा step by step आपको data analysis में क्या steps follow करनी पड़ेंगी और सबसे major कि यहां पर python आपकी कैसे help करेगा यह python में आपको कौन-कौन से tools पढ़ना है जो कि आप data analysis के लिए use कर सकते हैं तो यहां पर आप लिए कि मैंने सबसे पहले यहां पर आपके लिए कुछ steps लिखी हुई है पहले आप इन step को समझे कि यदि आपको data analysis पर जाना है यदि आपको data analytics करना है यदि आपको data analytics engineer बनना है और फिर second step में हम बात करेंगे कि इन steps के लिए हमें python में किन tools को cover करना पड़ेगा तो सबसे पहली step है requirement of the data कि आपको जिस भी data का analysis करना है सबसे पहले आपको data चाहिए जैसे मैंने भी आपको एक्जामपल दिया कि बहुस अगर मुझे किसी XYZ company का stock market predict करना है for the future purpose कि बहुस आने वाले 5 साल में इस company का stock price क्या होगा okay तो इसके लिए मुझे उस particular company के पिछले 5-6 साल के data के requirement होगी okay तो यह सबसे पहली step पे requirement of the data अब इस data के requirement के बाद मतलब आपको यह समझ में आगा कि आपको इस particular company के data के requirement है and then second step में आप क्या करेंगे collection data collection okay कि यदि वो company चाहती है कि पॉस फाइव यह आफ्टर प्रेडिक्शन क्या होंगे तो हमें उसके लिए उनके पिछले 5-6 साल जितना भी डेटा वेलेबल है उस data को collect करना होगा लेकिन यह जो data होगा आप समझें यह complete data आपके लिए पूरा का पूरा raw material है कि आपके पास सारा data है लेकिन क्या हमें सारे data की requirement है क्या हमें analysis करने के लिए यह complete data चाहिए ओके और यह दी नहीं तो मुझे उस particular data की cleaning और processing पर जाना पड़ेगा और यहां पर हर एक step के लिए हमारे पास tools available है अभी हम types of data की भी बात करेंगे कि जब हम data की बात करते हैं तो data भी अलागला type का होगा आपके पास लेकिन प particular data को requirement है क्योंकि data तो आपके पास huge amount में आया है ठीक है पिछले 5-7 साल गया 10 साल का data आपके पास collect हुआ है लेकिन क्या आपकी requirement इस सारे data की है और अगर नहीं तो आप उसमें से अपनी requirement के data को collect करेंगे अपनी requirement के data को process करने के लिए उसको cleaning पर जाएंगे हम ओके तो यह to analyze this data कि एक बार अगर आपके requirement का data आपको मिल गया उसके बाद आप उस data को क्या करोगे analyze आप पिछले 5 साल के उस data को analyze करोगे कि कि किस तरीके से हम अपने future prediction कर सकते है okay and then finally once you analyze your data तो आपको अपने उस data को represent करना है visualize form में graphical form में क्योंकि जो data आपके पास होगा उसको आपको user क और यूजर को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको उस data को visualize form में लाना पढ़ेगा मैं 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 शहां बोलते है न पिक्चर से more than a word तो यदि आप उसी को visualize form में रिप्रेजेंट करेंगे graphical form में रिप्रेजेंट करेंगे चार्ट के form में रिप्रेजेंट करेंगे so that the user can easily understand तो अपके पास . फ़ॉर्मेट में हूता है या तो आपके पास नुमेरीकल डेटा हगा है यह दूसरा आप के पास अध्राइबट अगर में से किसी ने टोड़ा सब्सक्राइब की मैट्रिक्स वार्मेत का का डेटा है यदि आपके पास numerical data है like price of the product ओके और एक data जो आपके पास tabular format में होता है tabular format में data आपके पास database के format में हो सकता है tabular format में data आपके पास excel के format में हो सकता है कि you have an excel sheet which contains huge amount of data कि उसमें product की price है ओके उसमें उसके stock prices है and another type of data तो ये जो data है आपके पास यह Excel sheet के form में हो सकता है यह data आपके पास Stabular database के form में हो सकता है Numerical data आपके पास हो सकता है तो यहाँ पर जो data आपके पास है चाहे वो numerical data है चाहे वो आपके पास Stabular data है हम क्या करते हैं इस पूरे data को हमने क्या कहा सबसे पहले हम इस data को करते हैं collect और यह डीटा जब हम कलेक्शन की बात करते हैं तो वो प्लेज जहां पर डेटा कलेक्ट हम करते हैं इसको बोलते हैं अच्चुली डेटा वेयरहाउस दिशी के आपकी जो रिक्वार्मेंट के फ्रूट्स होंगे हम उनको एक्स यूज करते हैं विसी तरीके से अगर हम इसको बहुत सिंपल वर्ड में समझें तो यह दिफरेंट टाइप आफ डिटा लेकिन आपने पहले स्टेप में जा किया इस पूरे डीटा को कलेट किया एंद दिन आ डीटा को प्रोसे निए टिक है तिसपार डीटा प्रोसे अगए ह्युआ जब आपका डाप बैटा प्रोसें सहरे चेंशें पारेसार में मॷ्यल्मानी। अब आपके रिक्वार्मेंट का है कि मुझे इस पॉर्टिकॉलर जैसा मैंने भी आपको बात किया विल गो फॉर डेटा विजलाइजेशन ठीक है इस कोर्स को आगे बंढ़ने से पहले बहुत क्या चाहते हैं कि हम हर टॉपिक में डिटेल में जाके बाप करें रिधि इंटरवinstall के साथ बाप करें या को डेटा को विजलाइस करना है आपको डेटा को डिफरेंट फॉर्माट में तो आप पर Python में हमारे पास अलग-अलग लाइब्रेरी अवेलेबल है अलग-अलग API अवेलेबल हैं ओके एन आई होप में यह समझ रहा हूं कि आप पहले Core Python को Complete कर चुके हैं क्योंकि यदि आप इस स्टेप पर आ रहे हैं कि आप Data Analysis के बारे में सोच रहे हैं तो आई होप आपने सबसे पहले पूरा Core Python कम्प्लीट कर लिया है और आप Python से अवेर हैं आप एटलिस दो से तीन मिनिमम प्रोजेक्ट Core Python में बना चुके हैं और उसके बाद आप Data Analytics के बारे में प्लान कर रहे हैं क्योंकि यहां पर आप जम बात करेंगे तो आप देखिए जैसे हमने बात के ना डेटा अनलेटिक इंजिनियर ठीक है एड बिलीव में इस वन आफ दो मोस्ट डिमांडिंग एरियास टॉप में इसके रिक्वार्मेंट ए नीड परसन वू और डेटा अनलेटिक एंजिनियर ओके तो यहां पर अब आप देखिए इस पूरी प्रोसेस के लिए हमें तीन मे जे टूल जिनको आपको पाइथान में कवर करना है इसमें सबसे पहला आता है हमारा पांडास फर्स्ट विल्ट टॉक पांडास ओके पांडास को अगर आप नाम सी समझे ना पाइथान फॉर डेटा अनलिसिस कि जब हम पांडास की बात करते हैं तो यह टूल हमें प्रोव अगर आपके पास डेटा एक्सल शीट में तो हम एक्सल शीट को कैसे एक्सेस करके उस डेटा को फैच कर सकते हैं तो डिफरेंट टाइपस ओप्शन जहां पर हम पांडास को यूज करने हैं फॉर डेटा अनलिसिस तो इस वान टूल एंड डोंट परी यहां पर आपको इस कोर्स में नेक्स टेप पे सारे टूल्स कंप्लीट मिलेंगे तो नथिंग तो वरीड आउट इस पूरा कोर्स पांडास नंपाय बैट प्लॉट लिप जिनके अभी हम बात करने वाले राइट सेकंड विल टॉक अबाउट नंपाय ठीक तो फस्टेप में आपको किसमें जा Քर या लाइब पर अपका डेटा टेबुलर फॉर्मेट में होगा तो पहली स्टेप में बाते है कि जो टेबुलर डेटा हमारे पास है है n this data so that is what pandas is help you out अगर आपके पास अगर आपके पास डेटा numerical है and you want to जैसे array format में अगर आपके पास डेटा है matrix format में अगर आपके पास डेटा है okay so how to analyze this data या how to process this data तो यहां पर help करेगा आपका नम पाए तो यह library आपको यह बताती हैं कि आप कितने अलग अलग तरीके से data को store गर सकते हैं कितने अलग अलग तरीके से आप data को process कर सकते हैं कितने अलग अलग तरीके से आप data को fetch कर सकते हैं जहां पर pandas में आप पढ़ेंगे अगर आपने database पढ़ा है तो आपने database में SQL command पढ़ी होगी similar type of SQL command आप पांडाज में देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अपने requirement के data को कैसे फैच करते हैं जहाँ पर आपने अगर CSE++ कभी Python core पढ़ा है तो आपने matrix programming पढ़ी होगी जहाँ पर आपने matrix के programming देखी होगी कि how to multiply to matrix how to find the diagonal element of matrix and how to actually use the matrix programming right numpy में आपको सारी methodology ready-made मिलने वाली है इन बिल्ड मिलने वाली है कि आपको लाजिक इन चीजों पर नहीं लगाना है आपको एक्चली यह देखना है कि आप उन matrix data को किस तरीके से data analysis के यूज़ी यूज़ कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको numpy library मिलेगी python में ओके और एक बार जब इन दोनों को यूज़ करके हम अमारे data को analyze कर लेते हैं जैसे मैंने भी आपको बोला कि फर्स्ट नीट टू कलेक्ट डेटा collection के पास आप data processing करेंगे तो यहाँ पर आपका जो role play करेगा वो करेगा pandas और numpy after collection of data data collection से लेके processing तक आपको जो टेक्नलोजी है जो टूल यूज़ करना है वो है pandas और numpy but once your data is ready अब आपको इस data को अलग-अलग graphical form में represent करना है उसको visualize form में represent करना है ओके तो यहाँ पर आपकी help करें गया matplotlib here you'll go for a matplotlib ठीक है तो यहाँ पर आपको बात करनी है matplot library की और matplot library आपको यह बताता है कि कि कितने अलग visualize तरीके से कितने टाइप के चार्ट को कि देरा different types of chart pie chart है ठीक है instagram chart है देरा बहुत अलग-अलग टाइप के चार्ट अविलेबल होते हैं as per the requirement आप अपने डेटा को किस तरीके से chart form में represent कर सकते हैं visualize form में represent कर सकते हैं graphical form में represent कर सकते हैं यह आपको बताता है data analysis के लिए और यही हम आने वाले lectures में cover करने वाले हैं कि सबसे पहले शुरुआत हम पांदास से करेंगे second step में numerical python की बात करेंगे और third step में हम made plot library के बात करेंगे और finally at least three to four project हम इस पूरी technology में design करने वाले हैं so believe me it is one of the most fantastic course बहुत मजा आने वाला है बस बने रहना है स्कोर्स में और वीडियो को share करते रहना है okay तो चलिए शुरुवात करते हैं data analysis using python की इस journey की और मिलने है next lecture में with the concept of pandas okay till then take care bye bye